कि नमस्कार मैं प्रियाख सभी का फिर्सन स्वागत करती हूं हमारे फाइट वेस्टन सिटी पेस तो फेस ते आज हमारे साथ मौझूद है गुवनेशन और इसा से बहुत ही जाने माने वास्तु कॉंसल्टिंट पंडित अशुफ हुमार महापात्र जी तो चैनल से बात करते हैं और को जानते हैं उनके सर्विस के बारे में थोड़े से डिटेलिंग में नमस्कार महापात्र जी आपका बहुत स्वागत है हमारे फाइट वेस्टन सिटी में नमस्कार जी और आपको कैसे मैं सो सोड़े कि आप इस टॉप फाइफ भूवनेशुवर से बेस्ट टान के इस्टा हैं और मेरा भी पिता-माता का अश्रवाद हैं तो जब पेदा हुआ था न मैं पीता जी भी बोले थे तो यह बच्चा मेरा खूंदली देकपर बोले थे ये बच्चा इसका भाविशत में थोड़ा कुछ भी होगा एक से बोले थे मेरा माजी बोला को मेरे इस दिन से मैं जो पाट पड़ा था, बहुत दिन ही हो गया, मैं बेद वेदान्थ यह सब को हासल करके, यह मेरा ब्राम्हन कुल में जन्म हूं, बस मैं पूरा सच्छा समंत बंसदर की ब्राम्हन हूं, जगनाजी का नबरत्न हूं, मेरा जजवापा है, मेरा पिता जिव हैं, वो सब जगनाजी का पूजा करते हैं, मंदिर में, तो मैं अभी औरिशा का नबरत्न हूं, जगनाजी का, वो जो औरिशा में जो चलता है, जो पांजी का, जो पांजी में, पांजी मेरा दोरा, वो सब काल्कुलेशन होता है, तो इसलिए औरिशा इंडिया का कौन-कौन मे जग्रनाद जी का पंडित तो वो कि एज से वह जग्रनाद जी का अशिरबाद से जो आप लोग की जोड़ा के बहुत भल वहला बहुत भलपाइबा मेरा उपर भी है उसलिये सब को ठिक ठरी चलता है जी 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 पड़ करेंगी बस com की सेवा करेंगे ग मैं यसी ही जब ज जी उनला करो है जिबहन बीजाएंगे झाफ दां में जايगा इससे जगर나ी का आशरबार में एधर मैं सूश tutte जगरनाद जी का अश्रवाद मेरा दिये थे में सोचती हूं जी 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 देखें कि आगे क्या होगा बिल्कुल बिल्कुल जी महबातर जी तो फिर आपको कितने साल हुए इस प्रोपेशन में आई हुए कितने साल हो चुके वैसे आपको अभी 22 साल हो गया था मैं वह वास क्यों अब फिर प्रोफेशन में क्यों हो यह स्लेक्ट कि अप्चुले मेरा घो मेरा ऑन्य प्ला करता हैं अ्वाल इस लिए अमेरा पिता जी थी का एक इच्छा सक्टी थाaj myself तो फिर अगर कोई आप से संपर्क करना चाहे जैसे की मुलाकार करना चाहे आपको मिलके अगर कुछ उंको जारना हो तो वह कैसे मिल सब्सक्राइब आपका जरा सा डीटेली में आपका एड्रेस बताएंगे देखे भूबनेशवर ओडिशा में भूबनेशवर शिट्टी में राजधानी है मेरा तीन दिन में भूबनेशवर में रहता है खेंडगीर के आसपास में तो मेरा चांबर है और मेरा पर्मनेट रेसिडेंट में बनाया था खुर्धा में है तो खुर्धा न्यू बोस्टें कब आओगे तो भूनेश्वर भी जोड़े के आजाना बस मेरा नंबर तो आप मान की पास भी है जी मेरा मोबाइल नंबर भी करके जब आप आओगे तो मैं कहां पर हूँ आपको मिल जाएंगी तो यह सब ठीक है नाई जब अनलाइन पर भी आप मैंने कोशिधर आप एक जोड़ी काम था जोड़ी काम था अनलाइन पर आप डिसकेशन करना चाहती हैं जो आप मेरा वाट्सप नंबर डबल नाइन त्र प्रिक 4402 कोई नमबर पर वाट्सप वीडियो करके आप बात करने और मेसेज भी सेंड़ेंगे तो मेरा साथ डिसकेशन भी करेंगे इस सब भी हो जाएंगी ओके ओके मैं आपको अगला सवाल यह पूछने वाली थी कि आप क्या ओनलाइन में पर आप क्या अवेलेबल रह बिजनेस वाट्सप है मेरा और वाट्सप भी है तो दोना नमबर में है क्या वहां पर कैसे कैसे सर्विसस देते हैं और बास्तु के बारे में बताइगे देखे बास्तु का समस्या सब कुछ साल में करूंगी क्योंकि आपके देखे पोर्णों चार हैं दिंग भी चार हैं बास्तु का एक छोटा सोत्र में आपको बता रहा हूँ ओडिया में एक धगा धमाली था है आप जानता है वो दक्खिन में पूर्व दरजा, देबब दरजा, दक्खिन दरजा, रजा, उत्तर दरजा, पाले परजा, पस्तिम दरजा सजा तरणों आपको चारीटा मुख, चारीट द्वार, तरणों से द्वार कु आपको दिगो कु मुख कले आपको रास्सी पहिं भल प्रतिकार केची करियाग पड़िवो आपनों कर अग्निमोड, प्रभाग, धारिद्रता, दुख, रोगोबेर्धी पिड़ा, बास्तु के लिए सब कुछ होता है इसका बास्तु में अनेक समस्य भी है जब भी बास्तु का कोई भी प्रोब्लेम आप फील करेंगे तो आप दखिए सबुठो भाइटल पॉइंट है बस्तु का सीड़ी तो आपकी जो स्टार केस है ना वो स्टार केस जब ठीक दिगर से आप डिसा में जब नहीं बनाएंगे तो आपकी घर में क्यांसर जाते हैं वहां बैमारी भी आजाएंगे तो आपकी जो दिस सीड़ी रॉंग स्तान पे आपकी स्टार केस बना दिया था तो घर के लिए बहुत विपोद आ जाएंगे तो उसको भी समाधान में कर पाऊंगी तो आप देखिए पारली सिस्ट है और जो ड़की आपका ब्रेंस्ट्रोक है है हाट फेल्वर है तो कीड़नी प्रोब्लेम है उसको जलबाई के लिए आपकी जो ट्यूवल है ट्यूवल जब राउंड दिशा में आप जब कर जाओंगे तो इस सब प्रोब्लेम भी आ जाएंगी तो उसको साल भी में कर पाऊंगी तो वास्तु का इधरी टेंशन आपका में खलाश कर दोंगी समाधान की पारे में ओके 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 ठीक है और मह अपाता जी मैं आपसे जाना चाहूंगे कि वास्तु में और एस्ट्रोजी में कुछ ऐसे खास पर्क है या नहीं है मतलब इन दो चीजों में क्या ऐसे पर्क है यह दो एक ही है यह बहुत आच्छा बात है यह कुस्चिन था आप पी तो वास्तु और यह आस्ट्रोजी आपका जो भूत आपकी सरीर जो पंचभूत में बना हुआ था पंचभूत कौन है यह पंचभूत बायू, आकास, पानी, अंतरिख्य, माटी यह सब मेटी मिलकर आपकी सरीर है निर्मान किया है भागवाद तो इसमें नबग्रह की पुड़ा कम्प्लीटली जोड़ा इंक चंद्र आप दोनों ग्रह को जानती हैं, सुर्जे के बीना यह समाज नहीं चलता, जो जो आता है चंद्र जी के पास और गर्मी बात जोड़ा कि यह आपकी जो सुर्जे आलोग आता है शुर्जे के पास तो यह समजब नहीं रहे गे तो जो बायू अग्नी अंतरिख्य, म नबग्रह के साथ हैं, तो नबग्रह जब परिक्रमत करेगी तो इसके साथ परिक्रमत करेगी, तो जिसका भैग्य खराब पड़ेगी तो भूमी खराब हो जाएंगी, आपकी बास्तु प्रोब्लम में आ जाएंगी, इस सब कुछ हैं, आप देखिए, आजमी घर बनाना जब सोचता है, जो कैसा आएंगे प्रोब्लम, आप देखिए, इबरी मुमेंट आप जो घर में जो उपकरन लगाया हुआ ना, वो बाली और पत्थर और गोडी और सिमेड ये सब बाली कहां सा है, वो नद्दी के पठा में, वो नद्दी के पठा में, आप ग्यारेंट द है, उसका जोड़की टूटा हुआ चूरी उसमें मिला नहीं है, गुणिया उसका जोड़की पुजा परवन खरत्म करके, पुजा सामगरी को उसमें फिकता नहीं है, ये समकुछ हैं बाली में, तो उस बाली को सुधी करके, जब आप घर लगाओगे, तो आपकी घर निश सब्सक्राइब कोई समझें नहीं है, नब करहां कांट्रल हैं, सब ठीठेक दाएंगा, ओके, ओके, तो और एक मेरा सवाल इसी बात से है, कि जैसे कि आजकल के जो यूवाई है, जो यंगर जेनरेशन है, वो लोग जादा तर क्या होते हैं, इस पर विश्वास नहीं रखत करता है, और तक जानम देता है, तो जो ये आदमी बूलती है, वो जातम को में विश्वास नहीं करती है, वो आदमी उसका पीता मैं तक मिश करती है, तो आज आप छोटे थे जिवन में जो कुछ हुआ वो सब जोड़े की पिता माता के पास आप बुझा-बुझा करके आप जो सब काम किये थे तो आज आप खेलना चाहती है तो माता जी गोलता मा मैं खेलना चाहती हूं पापा मेरे को पैसा दीजिए, पापा मेरे को प्यांड दीजिए, शार दीजिए, पापा भल मात जोड़ा की फीस लाएं, मैं खाऊंगी, तो पापा मैं फ्रेंड की घर आसपास घुमने के लिए जाता हूं, इस जो पित्तमाता भी टेंशन में आते हैं, क्योंकि भगवार पूछती हैं, प्रभू, आप तो बोले थे संसर करने के लिए मैं संसर गड़ दिया, आप तो बोले थे संतान पेड़ा करने के लिए मैं पेड़ा किया था, फिर भी ये किसे भल पाईबा प्रभू, ये तो जिबन में हर पल जोड़ा की इबरी मोमेंट में जो भी काम करता पिता माता के बिना कुछ काम नहीं भी करता है तो दुनिया में तो हम नहीं रहेंगे ना वह भी रहेंगे ना वो इस टाइम पर किसी को पूच के वो सब काम करेंगे तो भगवान जी इसमें जोड़ा कि निर्मान करती है जातक जन्मक पत्री का अब पिता माता जी को भगवा नहीं रहेंगे तो क्या होगा यह जातक रख ले तुम्हारा जब प्रोब्लेम आएगा ना वह जातक ले कर पंडितर को जातक देख पे सत्व कर देंगे एसा नहीं जाओंगे शाम को घर जल्दी आना जाला कुट्टा के जोड़ा पास नहीं जाना तो ठीक आप सोचे कि यह म जोड़ा की टेंशन लेना यह सब काम पस तो पंडित और पीता माता यह सब समान है तो जातक कि शुर्ष्टी के बला भगवान जी का आंग है पीता माता के अंग है जानको जाकत को भिलिव करना आप मेरा नहीं आप सभी का अब ढोटा धर्म हैं तो आप शित्वी भगवा इस वर सदा सरभोदा जातेक्विलीर यह जिवान दो कि भगवानि इसे आध्यए घरा समसथिए नहीं तो विष्वास बहुत सारे लोग एस्ट्रोजी में आ रहे हैं वास्तु में आ रहे हैं तो लोग आपको ही क्यों चुने मतलब आप में ऐसे क्या खासियत है जो लोग इस इंटर्व्यू देखें कि उन लोग को लगी कि हाँ आपके साथ संपट करना चाहिए वह लोग को देखें मैडम यह त वह मेरे लिए भगवान थे क्योंकि वह प्रफेसर में अलगा है कर्म भी अलगा है वह दुनिया में सारविश्व दर्वान में जितना लोग हैं वह सब लोग की एक लख्या हैं कहां पैसा मिलेगा सुबे से साम तक पैसा के लिए सब भी लोग चेष्टा करती हैं जी जी ल भगवान जी का अश्रबाद मेरा कर्म मेरा पितमत्य के अश्रबाद आप लोग की भलपाईबा ये सब मेरा साथ में हैं तो आगे बढ़ने के लिए कुछ प्रोब्लिम नहीं तश्रा बास्तों में कुछ भी डिफरेंट नहीं जो में कर पाओ और कोई आदमी कर नहीं आप जड़ा आशा भी रखती हूं इन फ्यूचर में जब जगनात्र जी का अश्रबाद मिलेगी तो इंडिया में कौन-कौन में सभी के उर्दे में में रहोना चाहती हूं ये सा मेरा इच्छा है शेसे इच्छा है बिल्कुल बिल्कुल ठीक है महापात्रा जी जो इस वक हमें इस वीडियो इंडियो के माधिन से देख रहा है अगर आपको उनकी लिए छोटा सा मेसेज ये पर टीप देना हूं तो वह क्या होगा हां मैं एसे मेसेज दूँगी तो विश्वास मनिसे जिवन की प्रत्रम कर्टिब्य हैं पीता माता को विश्वास करो समाज को इस रखो किसी के महन में कॉष्ट नहीं देना सभी को समारूप में देखना और आपकी पास बिसकोशन करने के लिए भगवान एक सक्ति दिये थे भालमन चूज करने के लिए तो ठीक टाइम में राइट टाइम में राइट काम करना आपका धर में हैं तो रोटिन लाइफ क अब की जिबन धन्य हो जाएंगी और सभी को सन्मान देखे तो आपकी मानसिक सांती में दुनिया में हर कोल में बहुत आदमी पैसा के लिए बहुत और पैसा टेना टेमेटर किन्तो पैसा जो भी को कोई आदमी किसी भी उपाय में रोजगार करती हैं फिर भी एक दीन पड़ोगे पैसा आपका बिच्छा पड़ोगी तरणो राइट टाइम को फलो परो बास आप विश्वास करके देखो बास जीबन धन्य हो जाएगी बिलकुल बिलकुल से बिलकुल से जी महापात्र जी आप हमारे फाइट बेस्टन सिटी में आये मेरे साथ ये इंटेव् लोग की घर-घर में पहंचने के लिए एक माध्य में है और भगवन जगनाथ जी वोई संफता को तिरगजी भी करें और ये संफता सारा विश्वादर्बान वर्ल्ड वाइड में उसका बिजनेस का विश्तार करें और सभी आदमे को ठीक से सन्मन देके आगे बढ़े जी को करन करन में सुख रहना वाले को बास क्लियर करके शारा विश्वादर्बान में पहंचना वए फाइब कि अश्रवाद मिलता है जगनाध में के बास। एसे बोलते हुं आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया हमाई साथ यहां तक बने रहने के लिए आपको मिली जाएगा बाखी इस वीडियो के कैप्शिन में भी आपनों को अवेलबल हमनों कर देंगे फिर से आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया और महापाते जी आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार नमस्कार